अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को 10th class के उर्दू के दरख्शा की किताब से चैप्टर नंबर 23 पढ़ाने जा रही हूँ, जिसका नाम है arif ki maut par. देखिए ये जो चैप्टर है ये एक मरसिया है। बात आती है कि marsiyah kise kahte hai, तो ज़रा समझिए। यहाँ पर मरसिया जो है ना वो एक अरबी लफ्ज़ रेसा से बना है। अरबी लफ्ज़ याद रखिएगा, अरबी लफ्ज़ जिसका नाम है रेसा, रेसा से बना है। रेसा का मतलब होता है रोना और मातम करना, ठीक है, रोना और मातम करना। यानी कि मरसिया उस नज़्म, उस कविता को कहते हैं जिसमें किसी की मौत पर रंज व गम का इजहार करते हुए लिखा गया हो, ठीक है, जिसमें ज़िक्र हो। जैसे कि एग्ज़ाम्पल के तौर पर, एज एग्ज़ाम्पल मैं ले रही हूँ, मान लीजिए मेरे रिश्तेदार में किसी की मौत हो गई, मतलब खुदा ना करे ऐसा हो कभी, किसी की इंतकाल हो गई, किसी की मौत हो गई, ठीक है, तो मैं क्या की कि उसके रंज व गम में उसके साथ बिताए हुए पल को याद करके, उसकी यादों को याद करके, ठीक है, और उसके गम में डूब करके मैं एक कविता लिख दी, मतलब एज ए शायरी के अंदाज़ में, ठीक है, तो उसे लिखे हुए को बोला जाता है मरसिया, जिसमें किसी की मौत पर रंज व गम का इजहार किया गया हो, ठीक है, तो उसी को क्या कहते हैं हम लोग, मरसिया। तो ये भी चैप्टर जो है ना वो एक मरसिया है जो कि आरिफ की मौत पर लिखा गया है। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, उर्दू शायरी के हिसाब से ना देखिए marsiyah kise kahte hai. उर्दू शायरी के हिसाब से मरसिया उस नज़्म यानी कि उस कविता को कहा जाता है जिसमें सिर्फ़ और सिर्फ हज़रत इमाम हुसैन और शुहदाए करबला की शहादत का इजहार हो। उर्दू शायरी के हिसाब से marsiyah kise kahte hai, जिसमें सिर्फ़ और सिर्फ हज़रत इमाम हुसैन नहीं तो शुहदाए करबला यानी कि करबला में शहीद होने वाले जितने भी लोग हैं उनकी मौत पर, उनकी शहादत पर रंज़ व गम का इजहार करते हुए कुछ नज़्म यानी कि कविता के तौर पर लिख दिया जाए तो उस कविता को, जो कि आप शेर व शायरी के अंदाज़ में लिखे हैं, कविता के अंदाज़ में लिखे हैं, तो उस लिखे हुए को बोला जाता है मरसिया, ठीक है। तो उर्दू शायरी के हिसाब से मरसिया जिसमें सिर्फ़ और सिर्फ हज़रत इमाम हुसैन नहीं तो शुहदाए करबला की शहादत पर गम का इजहार करते हुए लिखा जाए, ठीक है। लेकिन एक होता है शख्सी मरसिया। शख्सी मरसिया जो किसी भी शख्स की मौत पर लिखा जाता है, ठीक है। शख्सी मरसिया किसी भी शख्स, किसी भी इंसान की मौत हो गई, कोई भी नॉर्मल इंसान, साधारण जैसे कि हम लोग, ठीक है, तो हम लोगों की मौत हो गई तो उस मतलब हमारे जो मौत पर जो रंज व गम का इजहार करते हुए जो कोई कविता लिखा जाएगा, नज़्म लिखा जाएगा, उसी को बोला जाता है शख्सी मरसिया, जो कि नॉर्मल इंसान के मौत पर लिखी जाती है। लेकिन अगर बात करें हज़रत इमाम हुसैन और करबला में शहीद होने वाले जितने भी लोग हैं उनकी शहादत पर, उनकी मौत पर अगर लिखा गया हो तो उसको मरसिया बोलेंगे। लेकिन किसी भी नॉर्मल इंसान, किसी भी शख्स की मौत हो गई है, अगर उस पर मरसिया लिखा जा रहा है तो उसको शख्सी मरसिया कहते हैं। ये उर्दू शायरी के हिसाब से होता है। I think आप लोगों को समझ में आया होगा, थोड़ा यहाँ पर मैं एक्स्ट्रा बता दिया आप लोगों को। अब देखिए ये जो चैप्टर है ये भी मरसिया है, आप लोग समझ ही चुके हैं, जो कि arif ki maut par लिखा गया है। आरिफ कौन है भाई? तो आरिफ जो है मिर्ज़ा गालिब का भांजा है, ठीक है। मिर्ज़ा गालिब जो है ना वो अपने भांजे arif ki maut par ये मरसिया लिखे हैं। आरिफ का पूरा नाम है ज़ैनुल आबिदीन खां आरिफ, ठीक है। तो इस चैप्टर के जो लेखक है यानी कि इस मरसिया के जो लिखने वाले हैं वो कौन है? मिर्ज़ा गालिब। अब चलिए मैं आप लोगों को इस मरसिया को पढ़कर हर एक एक लाइन का मतलब समझाती हूँ, क्योंकि मैं आप लोगों को मिर्ज़ा गालिब के बारे में तो ऑलरेडी बता चुकी हूँ ना, जब शायद चैप्टर नंबर 13 पढ़ा रही थी तो उसी वक्त बताई थी गालिब का, जब मैं ख़तूत पढ़ा रही थी तो उस वक्त मैं सारा चीज़, सारा इन्फॉर्मेशन मिर्ज़ा गालिब के बारे में दे चुकी हूँ वहीं पर, लेकिन फिर भी मैं यहाँ पर हिंट दे दे रही हूँ। देखिए, मिर्ज़ा गालिब की पैदाइश 1797 ईस्वी में हुई है, उनका इंतकाल यानी कि मौत हुई है 1869 ईस्वी को, ठीक है। मिर्ज़ा गालिब का पूरा नाम आप लोग जानते ही हैं, असदुल्लाह खां गालिब। मिर्ज़ा गालिब जो है ना वो पहले पहल यानी कि शुरुआत में असद तखल्लुस रखते थे, यानी कि अपने शेर व शायरी के लास्ट लाइन में पहले असद नाम यूज़ करते थे, फिर उन्होंने बाद में अपना नाम चेंज कर लिया, यानी कि तखल्लुस उन्होंने चेंज कर लिया और गालिब लगाना शुरू कर दिया, ठीक है। तो अपने शेर व शायरी के लास्ट लाइन में गालिब लगाना शुरू कर दिए और उसी से वो मशहूर हो गए। मतलब मिर्ज़ा गालिब जो है ना शेर व शायरी के में एक तरह से महान आप बोल सकते हैं शायर हैं, ठीक है। अगर शेर व शायरी में मिर्ज़ा गालिब का नाम ना लिया जाए तो शेर व शायरी ही अधूरा है, ठीक है। किसी भी बात का जवाब शेर व शायरी के अंदाज़ में ही देते थे, ठीक। मिर्ज़ा गालिब के अम्मी का नाम यानी कि उनकी माँ का नाम था इज़्ज़तुन्निसा बेगम। इनके वालिद यानी कि इनके पिताजी का नाम था क्या जी, अब्दुल्ला बेग, ठीक है। इनके आबा अजदाद यानी कि इनके जो बाप दादा थे ना वो ईरान से हिंदुस्तान आए थे। कहाँ से आए थे? ईरान से हिंदुस्तान। याद रखिएगा, ये एग्ज़ाम में ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन पूछता है, ये पक्का है कि पूछेगा। पूछता है किस तरह, वो क्वेश्चन देखिए किस तरह पूछता है कि मिर्ज़ा गालिब के आबा अजदाद कहाँ से हिंदुस्तान आए थे, और ऑप्शन में देता है ईरान, इराक़, और भी चार ऑप्शन देता है ना। तो स्टूडेंट जो होते हैं ना वो इराक़ और ईरान में कंफ्यूज हो जाते हैं कि ईरान से आए थे कि इराक़ से आए थे। तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा, मिर्ज़ा गालिब के जो बाप दादा थे वो ईरान से आए थे, ईरान से हिंदुस्तान आए थे, क्योंकि स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं इराक़ की ईरान, और वो गलती से इराक़ लगा कर आ जाते हैं और वो हो जाता है गलत। आप लोगों को लगाना है क्या चीज़, ईरान। मिर्ज़ा गालिब के बाप दादा ईरान से हिंदुस्तान आए थे। मिर्ज़ा गालिब के जो अब्बू हैं वालिद अब्दुल्ला बेग, वो लखनऊ गए थे। लखनऊ से फिर वो हैदराबाद आ गए। हैदराबाद में आकर 1802 ईस्वी में जो है ना मिर्ज़ा गालिब के अब्बू यानी कि अब्दुल्ला बेग का इंतकाल हो गया, लड़ाई में वो मारे गए। कहाँ पर? हैदराबाद में ही 1802 में वो लड़ाई में मारे गए। यानी कि मिर्ज़ा गालिब 5 साल के थे तभी इनके अब्बू का इंतकाल हो गया।
1797 ईस्वी में तो ये पैदा हुए, 1802 ईस्वी में इनके अबू मारे ही गए। तो ये 5 साल की उम्र में जो है ना, 5 साल के थे तो इनके अबू का इंतकाल हो गया। तो इनकी जो सरपरस्ती, मतलब मिर्ज़ा गालिब की जो है ना देख रेख और इनका एक तरह से पालन पोषण इनके चचा जो थे नसरुल्लाह बेग ने किया था। एक तरह से मिर्ज़ा गालिब की परवरिश इनके चचा नसरुल्लाह बेग, एक तरह से पिता का फ़र्ज़ निभाए थे इनके चचा। क्या नाम था? नसरुल्लाह बेग, याद रखिएगा। और उन्हीं ने मिर्ज़ा गालिब की परवरिश की। और सारा चीज़ तो मैं आप लोगों को बता ही दी मिर्ज़ा गालिब के बारे में। अब चलिए मैं आप लोगों को फटाफट इस मरसिया के हर एक एक लाइन का मतलब पढ़कर समझाती हूँ, ठीक। चलिए मैं आप लोगों को ले लेती हूँ, एक मिनट। हाँ, तो देखिए शुरुआत में लिखे हैं मिर्ज़ा गालिब आरिफ के मौत पर ये मरसिया लिखे हैं। शुरुआत में लिखे हैं कि लाजिम था कि देखो मेरा रास्ता कोई दिन और, तन्हा गए क्यों अब रहो तन्हा कोई दिन और। यहाँ पर बोल रहे हैं कि लाजिम था, ये जो है ना मिर्ज़ा गालिब अपने भांजे आरिफ को बोल रहे हैं कि ज़रूरी था कि तुम मेरा रास्ता कुछ दिन और देख लेते, लेकिन तुम अकेले ही चले गए, मुझको छोड़कर चले गए, अब रहो तुम वहीं पर अकेले। मिट जाएगा सरगर तेरा पत्थर ना घिसेगा, हूँ दर पर तेरे नासिया फरसा कोई दिन और। यहाँ पर बोल रहे हैं कि मैं तेरे दर पर मेरी झुकने की आदत है और इसीलिए मेरा जो सर है वो मिट जाएगा तेरे दर पर झुकते झुकते, ठीक है। आए हो कल और आज ही कहते हो कि जाऊं, माना कि हमेशा नहीं अच्छा कोई दिन और। यहाँ पर बोला जा रहा है, मिर्ज़ा गालिब बोल रहे हैं आरिफ को कि आज ही आए हो, कल ही आए हो और बोल रहे हो कि आज ही मैं चला जाऊँ, कल ही आए हो और आज कहते हो कि मैं चला जाऊँ, माना कि हमेशा नहीं अच्छा कोई दिन और। मतलब मैं मानता हूँ कि हमेशा अच्छा दिन नहीं होता, कोई कोई दिन ख़राब दिन भी हो जाता है, लेकिन इसका मतलब ये थोड़ो ना कि आप तुम क्या करो चले जाओ हमेशा के लिए, ठीक है। जाते हुए कहते हो क़यामत को मिलेंगे, क्या खूब क़यामत का है गोया कोई दिन और। यहाँ पर बोल रहे हैं मिर्ज़ा गालिब अपने भांजे आरिफ से कि जाते हुए तुम कहते हो कि क़यामत को मिलेंगे, क्या क़यामत इतनी जल्दी आने वाली है कि तुम कह रहे हो कि क़यामत के दिन मिलेंगे, ठीक है। हाँ, ए फल के पीर जवां था अभी आरिफ, क्या तेरा बिगड़ता जो न मरता कोई दिन और। यहाँ पर बोल रहे हैं गालिब अपने भांजे को, अपने भांजे को नहीं बोल रहे हैं, ये एक तरह से आत्मा से बोल रहे हैं कि ए आत्मा, अभी आरिफ जो है मेरा भांजा वो अभी जवान था, ठीक है, तेरा क्या बिगड़ जाता आरिफ थोड़े दिन और ज़िंदा रह लेता तो, अपनी ज़िंदगी को जी लेता तो तेरा क्या बिगड़ जाता, ठीक है। तुम माहे शबे चार दिहम थे मेरे घर के, फिर क्यों ना रहा घर का वह नक्शा कोई दिन और। यहाँ पर बोल रहे हैं कि तुम जो है, आरिफ को बोल रहे हैं कि तुम जो थे मेरे हमारे घर के 14वीं के चांद की तरह थे, ठीक है, फिर क्यों ना रहा घर का वह नक्शा कोई दिन और। और तुम एक तरह से हमारे घर के 14वीं के चांद की तरह थे, और जब तुम्हारी मौत हो गई तो फिर से हमारे घर का नक्शा बिल्कुल उसी तरह क्यों नहीं है जो पहले की तरह रहता था। जब तुम रहते थे तो इस घर में एक तरह से खुशी रहती थी, लेकिन अब तुम नहीं हो तो एकदम मेरे घर का जो है ना, हमारे घर का वो नक्शा ही बदल चुका है, सीन ही बदल चुका है, सभी लोग गम में डूबे हुए हैं, ठीक है। तुम कौन से थे ऐसे खरे दाद व सितद के करता मलकुल मौत तकाजा कोई दिन और। यहाँ पर बोल रहे हैं मिर्ज़ा गालिब अपने भांजे आरिफ को कि आखिर तुम में क्या ख़ास बात थी कि मलकुल मौत को भी तुम भाग गए, तुम में ऐसी क्या खूबी थी कि वो खूबी जो है मलकुल मौत को भी मतलब भाग गई और वो तुम्हें अपने साथ लेकर चली गई, ऐसी क्या खूबी थी तुम्हारे में। मुझसे तुम्हें नफ़रत सही नैयर से लड़ाई, बच्चों का भी देखा ना तमाशा कोई दिन और। यहाँ पर बोल रहे हैं कि हाँ चलो कोई दिक्कत नहीं है आरिफ, मुझसे तुम नफ़रत करते थे और जो है ना नैयर से, नैयर कोई लड़का है, ठीक है, नैयर से तुम लड़ाई करते थे, तो क्या हो जाता अगर तुम कुछ और दिन ज़िंदा रह लेते, बच्चों की तुम लड़ाई नहीं देखा करते थे, ठीक है, तो कुछ दिन और बच्चों की लड़ाई देख लेते, ठीक है, तो क्या हो जाता। गुजरी ना बहरहाल या मुद्दत खुश व ना खुश, करना था जवा मुर्ग गुजारा कोई दिन और। यहाँ पर बोल रहे हैं कि अब ये जो अभी का जो लम्हा जा रहा है, अभी का वक्त गुजर रहा है, ये चाहे खुशी में गुजरे या ना खुशी में गुजरे, यानी कि खुशी में गुजरे या फिर दुख में गुजरे, लेकिन तुम्हारे बिना जो है ना हमारा ये ज़िंदगी एकदम खुशहाल नहीं है, तुम्हारे बिना गुजारा कैसे होगा हमारा। ठीक है, कौन बोल रहा है? मिर्ज़ा गालिब अपने भांजे आरिफ को बोल रहे हैं कि हमारी ज़िंदगी जो है खुशी में गुजरे या फिर दुख में गुजरे, लेकिन तुम्हारे बिना ना ये गुजारा नहीं हो सकता है, तुम्हारे बिना ये ज़िंदगी अधूरी है। ठीक है, तुम रहते तो एक तरह से अलग ही खुशी रहती। अब ये लास्ट लाइन है, नादा हूँ जो कहते हो कि क्यों जीते हो गालिब, किस्मत में है मरने की तमन्ना कोई दिन और। यहाँ पर बोला जा रहा है, मिर्ज़ा गालिब बोल रहे हैं कि गालिब नादान है, वो अपने आप को बोल रहे हैं कि गालिब नादान है जो कहता है कि क्यों जीते हो, तुम्हें तो मर जाना चाहिए। वो अपने आप को बोल रहे हैं कि मुझे मर जाना चाहिए, लेकिन गालिब को ये नहीं मालूम कि किस्मत को मरने की तमन्ना जो है वो कोई दिन और है। भले ही गालिब चाहता है कि वो मर जाए, आज ही मर जाए, लेकिन किस्मत को कुछ और ही मंजूर है, किस्मत कोई और दिन मारना चाहती है। गालिब कितना भी कोशिश कर ले कि मैं आज मर जाऊं, लेकिन किस्मत जब चाहेगी तभी गालिब मरेगा। ठीक है, तो इसीलिए गालिब नादान है। ठीक है, तो ये हो गया आप लोगों का पूरा मरसिया कंप्लीट। हर एक एक लाइन का मतलब मैं आप लोगों को पढ़कर समझा दी और इसी के साथ आप लोगों का चैप्टर नंबर 23 जो है वो कंप्लीट होता है। कोई भी कंफ्यूजन हो इस चैप्टर से रिलेटेड आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई समझ में आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और उसके बाद से आप लोगों को सबसे ज़्यादा शेयर करना है अपने पड़ोसियों अपने दोस्तों के पास, जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर कीजिए। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सब्सक्राइब कर लेने के बाद आप लोग को बेल आइकन यानी कि घंटी दिखाई देगी, उस घंटी को क्लिक करना मत भूलिएगा। जब आप लोग को घंटी दबाएंगे ना तो ऑल का ऑप्शन आएगा, तो आप लोग को ऑल पर क्लिक कर लेना है। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगी। ठीक, तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।